Aao sikhe AJ के चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम काना के और आज जो वीडियो मैं आपके लिए लाई हूँ वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और आप जानते हैं कि मैं जितनी भी वीडियो लाती हूँ उसमें आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है और ज़्यादातर ऐसे टॉपिक होते हैं जो आपको अभी तक नहीं पता थे और आपको सीखने को मिले और काफ़ी लोगों को वो पसंद भी आई है मेरी बहुत सारी वीडियो। तो आप, मैं उम्मीद करूँगी कि ये वीडियो भी आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो देखिए ये रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन होगा, उसे क्लिक कर दीजिए ताकि जो और टॉपिक पे मैं आपको सिखाऊं वो भी आप सीख सके। और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि अगर आपका एक लाइक आता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो आप सभी लाइक ज़रूर करें। तो चलिए सीखते हैं ओ ई को क्या पढ़ते हैं। काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम जब भी बुक पढ़ने बैठते हैं या कुछ भी न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते हैं तो को बहुत सारे ऐसे सेंटेंस हो जाते हैं जो हमें मिस्टेक हमें लगता है कि हम उसको समझ नहीं पाते। जैसे कि ओ ई हो गया, यहाँ पर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसको क्या पढ़ना है। कभी-कभी हम सही भी पढ़ रहे होते हैं, फिर भी हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है कि कहीं ये गलत ना हो। ज़्यादातर हमारे जो सरकारी मीडियम बच्चे होते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, पर कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, अच्छे से आप सीख सकते हैं। देखिए ओ ई को ओ या ऊ पढ़ते हैं। कहीं भी ओ ई आए तो आपको ओ या ऊ पढ़ना चाहिए, और या तो आप ओ पढ़ सकते हैं या ऊ पढ़ सकते हैं। काफ़ी ऐसे नियम भी है कि ओ कहाँ पढ़ना है और ऊ कहाँ पढ़ना है, तो आप देख सकते हैं। वर्ड मीनिंग याद करेंगे तो और भी अच्छे तरीके से आप समझ सकेंगे। तो ये दो तो दो चीज़ पढ़ते हैं, आप समझ गए होंगे। तो देखिए एग्जाम्पल के तौर पे आप देख रहे हैं कि ओ ई को ओ पढ़ रहे हैं और यहाँ पर ओ ई को ऊ पढ़ रहे हैं। देखिए जैसे वो सु, ठीक है, आप समझ गए होंगे। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर कोई प्रॉब्लम हुई भी हो तो हमें माफ़ कर दीजिएगा। बस हमें, हमारी यही कोशिश रहती है कि आपको हर चीज़ अच्छे से समझ में आए और आप हमसे कुछ सीख सकें। देखिए यहाँ पर ओ ई को ओ पढ़ रहे हैं और यहाँ पर भी टी ओ ई को टो पढ़ रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कि दोनों में ओ पढ़ा जा रहा है। तो बहुत ही सिंपल तरीका है, जहाँ भी आएगा या तो ओ या ऊ पढ़ा जाएगा, कुछ भी कंफ्यूजन नहीं है, बहुत ही सिंपल है और समझना भी बिल्कुल भी हार्ड नहीं है। बस अच्छे से देखना है और समझना है। टॉपिक पे मैंने अच्छे से समझाया है ताकि आप अच्छे से समझ सके। अब देखिए ओ आई को क्या पढ़ते हैं। देखिए ओ ई तो हम समझ गए, पर काफ़ी बार ऐसा होता है कि ओ आई को भी हम नहीं समझ पाते हैं और हमें समझ में हमें काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो ये वो वर्ड हैं जो हमें पढ़ने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो जान लेते हैं कि इसे क्या पढ़ते हैं और कैसे पढ़ते हैं।
तो देखिए ओ आई को वा भी पढ़ा जाता है। काफ़ी बार हम ओ आई को वा पढ़ते हैं। ये आप जब वर्ड मीनिंग की बुक, वर्ड मीनिंग सीखेंगे या फिर कोई बुक्स पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। तो याद रखिएगा जहाँ भी ओ आई आए तो वहाँ उसे वा पढ़ेंगे, ये समझ जाइए। और कभी-कभी ओ आई को ओई भी पढ़ा जाता है, ठीक है। वा तो हम पढ़ते हैं पर इसे मात्रा भी पढ़ते हैं, तो ये हमारे ऊपर है कि जिस उस टाइम कौन सा सेंटेंस है और वहाँ क्या वर्ड मीनिंग है, तो उससे हम समझ सकते हैं कि वहाँ ओई पढ़ना है या वा पढ़ना है। बस आपको एक हिंट दे दिया है जिससे आप कंफ्यूज ना हो और अच्छे से समझ सके। तो उम्मीद करती हूँ आप समझ गए होंगे। जैसे कि टॉय, आप देख रहे हैं ओ आई को ओई पढ़ रहे हैं, जॉय। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं। और अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम है तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपको अच्छे से हर चीज़ के बारे में समझा देंगे। हमारी उम्मीद यही है कि आपको अच्छे से समझ में आया हो। और अगर मेरी वीडियो में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, ये पिक्चर छोटी आ रही है तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा, पर मैं कोशिश पूरी करती हूँ कि आपको पसंद आए। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि ये मैं आपके लिए बोल रही हूँ। मैं नहीं चाहती कि आप लोग कुछ भी टॉपिक भी, जो भी टॉपिक मैं आपको सिखा रही हूँ वो आप मिस कर जाए और आगे आप सीखने को सीख नहीं सक पाएँ, तो इसलिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।